अंबरीष पांडे हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस वक्त नई दिल्ली से। बजट को लेकर बेहतरीन खबर। अंबरीश, बताइए क्या खबर है आपके पास?
सर, जिस तरह से सरकार लगातार ई मोबिलिटी को लेकर और रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर अपना सरकार फोकस लगातार बढ़ा रही है, उसमें रिक्वायरमेंट बढ़ेगी बैटरीज को लेकर, और बैटरीज के लिए सरकार एक और नई पीएलआई की घोषणा इस बजट में कर सकती है। जो जानकारी हमें मिली है उसके अनुसार एक नीश पीएलआई यानी कि एडवांस टेक्नोलॉजी बैटरी की के लिए एक नई पीएलआई की घोषणा सरकार कर सकती है, जो कि लगभग चौंतीस सौ करोड़ रुपए के आसपास की होगी और इसके लिए जनवरी में कंसल्टेशन पेपर भी जारी कर दिया जाएगा और 45 दिन का जो डिस्कशन होगा उसके बाद मार्च अप्रैल तक इसको फाइनल फेज में लेके आ जाएगी, जिसकी घोषणा वित्त मंत्री बजट में करेंगी। आखिर ये जरूरत क्यों पड़ती है इसकी, इसके लिए इसके पीछे जो हमने जानना चाहा कारण, तो उन्होंने यही कहा है कि अभी तक जो एग्जिस्टिंग बैटरी टेक्नोलॉजीज है वो लिथियम आयन, कोबाल्ट, निकिल, इन सबको लेकर है और ये सारे जो मेटल्स हैं ये बहुत लिमिटेड अमाउंट में, और अगर हम ज़्यादा अमाउंट में बैटरीज की रिक्वायरमेंट बढ़ाते हैं तो हमारी डिपेंडेंसी बढ़ जाएगी इन मेटल्स पे, जो कि रॉ मटेरियल की कमी के लेके कमी को लेकर एक बड़ी बड़ी उम्मीद बन सकती है। ऐसे में इस आशंका को खत्म करने के लिए सरकार कंपनीज को प्रमोट करेगी उन टेक्नोलॉजीज के लिए जो इन चारों के अलावा किसी नई टेक्नोलॉजी या फिर इनका कम इस्तेमाल करके नई तरीके की बैटरी या फिर ज्यादा स्टोरेज वाली बैटरी बनाने के लिए वो टेक्नोलॉजी डेवलप करें, और इस आर एन डी के लिए सरकार उनको बेहतर इंसेंटिव देगी। यानी कि जो मौजूदा PLI Schemes चल रही है एसीसी बैटरी को लेकर, उसमें जो इंसेंटिव है उससे कहीं ज्यादा इंसेंटिव इस नई पीएलआई योजना में सरकार इनके लिए अनाउंस कर सकती है, जिसकी योजना, जिसकी घोषणा जो है बजट में की जा सकती है। जी।
बैटरी बनाने वाली कंपनियों के लिए बहुत ही बड़ी खबर आती हुई दिख रही है और 3400 करोड़ की एक बड़ी PLI Schemes इन बैटरी कंपनीज के लिए आ सकती है।
हम्म।
और दीप, ये इंटरेस्टिंग बात इसलिए भी है कि आ, बजट से पहले इसका पूरा काम हो जाए और बजट में ही PLI Schemes की इसकी घोषणा हो जाए, ऐसा अंबरीश बता रहे हैं। और ये स्टॉक अब काफी एक्शन में भी है और वैसे भी अगर ऑटो स्टॉक्स में तेजी होनी है जो कि हो रही है तो फिर बैटरी स्टॉक्स तो जाहिर सी बात है बगैर बैटरीज के तो ऑटो होने वाले।
हम्म। एग्जैक्टली।